नमस्कार किसान भाइयों, मैं महिपाल सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना मनपसंद YouTube channel M S technical kheti. किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अगेती फूल गोभी की खेती कैसे करें, खेत की तैयारी हमें किस प्रकार से करनी है, सीड सिलेक्शन किस प्रकार से करना है, बेसल डोज अर्थात कौन कौन से खाद और उर्वरक डालने हैं रोपाई से पहले, और लगाने की विधि और उसमें क्या क्या सावधानी हमें रखनी है किसान भाइयों। तो आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी दी जाएगी, तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहिए। जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। किसान भाइयों, अगेती गोभी करने के लिए सबसे पहले हम बात करते हैं ज़मीन की तैयारी कैसे करें और किस प्रकार की मिट्टी में हम इसे लगा सकते हैं। तो इसके लिए किसान भाइयों, आपकी जो ज़मीन है वो ऊंचे स्थान पर होनी चाहिए, अर्थात जो आपका खेत ऊंचा हो आप उसमें गोभी की खेती कर सकते हैं, क्योंकि इस समय गोभी की फसल में दो समस्याएं बहुत तेज़ी से आती हैं। नंबर एक आपकी जो बरसात की समस्या और नंबर दो टेम्परेचर की। बरसात बहुत ज़्यादा होती है और टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा होता है, तो आप इसका विशेष ध्यान रखें किसान भाइयों। खेत की गहरी जुताई कराएँ और अपने खेत में देसी खाद ज़रूर डालें। देसी खाद डालने से किसान भाइयों जो हमारी खेत की मिट्टी होती है वो मुलायम हो जाती है और उसकी जो उर्वरक शक्ति होती है वो बढ़ जाती है, जिससे पानी सूखने की क्षमता और पानी रोकने की क्षमता एकदम बढ़िया हो जाती है किसान भाइयों। दूसरा किसान भाइयों, हम बात करते हैं कि सीड सिलेक्शन के बारे में। सीड सिलेक्शन के लिए किसान भाइयों आपको जो सिंजेंटा कंपनी का आता सी एफ एल पंद्रह बाईस बहुत ही एकदम अच्छी वैरायटी है और बहुत ही अच्छी पैदावार देने वाली वैरायटी है और ये बरसात के मौसम में बहुत ही बम्पर पैदावार हमें देकर जाती है किसान भाइयों। अब नर्सरी की बात करते हैं किसान भाइयों, तो आप इसकी नर्सरी जून के महीने में डाल सकते हैं आसानी से। नर्सरी में डालते समय आपको बहुत सारी सावधानी रखनी है, यह मैंने अपनी पिछली वीडियो में सब कुछ बताया किसान भाई, आप उसे देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं किसान भाई इसकी बेसल डोज के बारे में, अर्थात हमें उसमें कौन कौन से खाद डालने हैं। तो इसमें किसान भाई आपको जो आपका एन पी के यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है गोभी की फसल के लिए। तो इसके लिए किसान आपको नाइट्रोजन बीस किलोग्राम, फास्फोरस चालीस किलोग्राम और पोटास तीस किलोग्राम, इसका मिक्सर करके अपने खेत में बखेर देना अच्छे से और आप इसे अपने खेत की तैयारी अच्छे से कर लेनी है। रूटर से बारीक जुताई करें ताकि डिले खेत में ना रहे किसान भाइयों, और अच्छे से जुताई करने के बाद आप अपने खेत की तैयारी करनी शुरू कर दें। किसान भाइयों, अब बात करते हैं मेथड के बारे में, हमें किस विधि से लगाना, किस मेथड से लगाना। तो आप क्यारी से भी लगा सकते हैं और आप इसे गूंद के द्वारा भी लगा सकते हैं, जो बेड बनाकर लगाते हैं आप बेड द्वारा भी लगा सकते हैं। तो किसान ये जो हम क्यारी से लगाते हैं ये तो बहुत पुरानी विधि है। अब आप नई विधि पाइए, नई टेक्नोलॉजी पाइए, आप एक नवीन किसान बनिए, नए तरीके का आप किसान बनिए। तो आप इसकी जो खेती करें अब बेड पर करें किसान भाइयों, क्योंकि बेड की जो खेती होती है ज़्यादा पैदावार देती है और बेड से बरसात ज़्यादा होती है, तो जो बेड होते हैं उन पर पानी नहीं चढ़ पाता, हमारे पौधे ख़राब नहीं हो पाते हैं। यदि हम क्यारी से बोते हैं तो बहुत सारे पौधे सूख जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं किसान भाइयों। तो आप इसकी खेती बेड बनाकर कर सकते हैं किसान भाइयों, अर्थात बेड पर इसकी खेती बहुत ही ज़्यादा उचित रहेगी किसान भाइयों।
किसान भाइयों, अब बात कर लेते हैं पौध उपचार के बारे में। तो जिस समय आप अपने खेत में गोभी की रोपाई करें उस समय आपको पचास ग्राम कार्बोनिज्म एक पाउडर आता है साफ के नाम से, जिसके अंदर टेक्निक होता है कार्बोनिज्म प्लस मैनकोजेब। आपको ये पचास ग्राम लेना है और पंद्रह से बीस लीटर पानी में अच्छे से घोल लेना है। और जब आप अपने पौध को लगाएं तो उसकी जड़ों को डूबे कर पंद्रह सेकंड तक आप उसे डूबी रहने दें, उसके बाद निकाल लें, उसके बाद आप उसकी रोपाई कर सकते हैं। तो इससे हमारे पौधों में गलन वगैरह नहीं आती है। अब बात करते हैं इसमें सावधानियाँ की, हमने सावधानियाँ क्या क्या रखनी है इसमें। तो इस समय किसान बहुत ज़्यादा बरसात होती है, तो सबसे पहले आपको अपने खेत का पानी हमेशा निकालते रहें, पानी का उसमें जमाव ना होना चाहिए। यदि धूप में पानी रह जाता है तो हमारे पौधे झुलस जाते हैं या उमस जाते हैं, सूख जाते हैं। दूसरा किसान भाई, जब आप उसकी रोपाई करें तो आप एक दिन पहले या दो दिन पहले अपने बेड को पानी लगा दें। यदि आप गीले में लगाएंगे या पानी देकर लगाएंगे हल्की नमी में, तो आपके जो पौधे हैं वो एकदम अच्छे और स्वस्थ रहेंगे, उनमें गर्मी नहीं रहेगी और सूखेंगे नहीं। तो बेड को आप पहले पानी दे लें, उन बेडों में पानी निकालें, नाली नाली उनकी नालियों में हल्का हल्का पानी निकाल दें या हल्की हल्की सिंचाई कर दें किसान भाइयों। उसके बाद आप उसकी रोपाई कर सकते हैं। यदि आप उसकी सूखे में रोपाई करते हैं तो आप उसे सूखे में रोपाई करने के बाद आपको शाम के समय में से सिंचाई कर देनी चाहिए और अगले दिन सुबह को सिंचाई कर देनी चाहिए। यदि पानी का भराव ज़्यादा हो रहा है तो आप उसका पानी निकाल दें, क्योंकि किसान भाई बरसात का मौसम होता है। यदि बरसात ज़्यादा किसी वजह से हो जाती है तो हमारे पौधे जो हैं, यदि हम उसे सूखे में लगा देंगे तो ज़्यादा बरसात अगर होती है तो हमारे पौधे उखड़ जाते हैं पानी के सहारे से। इसलिए आप पहले बेड की सिंचाई कर लें और सिंचाई करने के बाद आप उसमें पौधे की रोपाई कर सकते हैं किसान भाइयों। इस तरीके से आप उसमें आ, सही तरीके से आपकी रोपाई हो जाएगी किसान भाइयों। दूसरा किसान भाइयों, आपको जब भी सिंचाई करनी है अपने खेत की, जब भी आपको सिंचाई करनी है अपने खेत की सिंचाई करनी है या अपनी फसल की सिंचाई करनी है, तो आप हमेशा शाम के समय में करें। शाम के समय में सिंचाई करेंगे तो जो पौधे हमारे और जो रात को पानी हम भरते हैं तो रात रात में सूख जाता है हमारे पौधों से, और दिन में हमारे खेत में पानी नहीं रहेगा, जिससे हमारे पौधों को धूप नहीं लगेगी और हमारे पौधे सूखेंगे नहीं किसान भाइयों। तो इस प्रकार से आप किसान भाई अपनी जो गोभी है उसे आसानी से लगा सकते हैं, अर्थात आगे गोभी आप अपने आसानी से लगा सकते हैं। आपको इसमें टेम्परेचर का बहुत ध्यान रखना है, कीटों का बहुत ध्यान रखना है। इसके बारे में मैंने अगली वीडियो बनाई है किसान भाई, आप उसे जाकर देख सकते हैं मेरे चैनल पर। तो यदि किसान भाई मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching my video.